अवैध खनन मामले में हाईकोर्ट के आदेश पर सीबीआई ने बड़ी कार्रवाई की है। सीबीआई की टीम ने आईएएस अधिकारी बी चंद्रकला के लखनऊ स्थित आवास में छापेमारी के साथ साथ जालौन, दिल्ली और हमीरपुर में भी छापेमारी की है। आज सीबीआई की अचानक हुई छापेमारी से जालौन और हमीरपुर के बालू माफियाओं में भी हड़कंप मचा हुआ है। हमीरपुर में सीबीआई की टीम ने शहर के दो बड़े मोरम व्यवसायी संजय दीक्षित, जो बहुजन समाज पार्टी से हैं, तो दूसरे रमेश मिश्रा, जो सपा से MLC हैं, उनके घर पर छापेमारी की है। सीबीआई की अचानक हुई छापेमारी से बड़े बड़े खद्दरधारियों के होश उड़ गए हैं तो तमाम बालू माफिया जिला छोड़कर फरार हो गए हैं। वहीं जालौन के ठेकेदार रामअवतार राजपूत और करण सिंह के घर में भी छापेमारी की गई है। आपको बता दें कि बी चंद्रकला हमीरपुर, मथुरा, बुलंदशहर, बिजनौर, मेरठ में डीएम रह चुकी हैं। समाजवादी सरकार में बड़े पैमाने पर अवैध खनन हुआ था और कोर्ट के आदेश पर सीबीआई को इसकी जांच सौंपी गई थी। हाईकोर्ट के आदेश के बाद अवैध खनन में आठ महीने से जांच कर रही सीबीआई की टीम ने अब तक की सबसे बड़ी कार्रवाई की है। सीबीआई की टीम ने 2008 बैच और यूपी कैडर की आईएएस अधिकारी बी चंद्रकला पर शिकंजा कसा है। Punjab Kesari टीवी के लिए हमीरपुर से रविंद्र सिंह की रिपोर्ट।